आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसकी प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। इस वाले जो वीडियो है, इसका जो टॉपिक है वो है अदृश्य संसार भाग एक। तो मैं जो हूँ अब ये एक अदृश्य संसार के लिए एक प्लेलिस्ट बना रहा हूँ, उसमें कई सारे वीडियोस होंगे और ये अदृश्य संसार में बहुत सारी इतर योनियाँ होती हैं जिनके बारे में हमको बहुत कुछ जानकारियाँ हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती हैं, लेकिन अधिकांशतः नहीं होती हैं। लेकिन वो इस प्रकार की जो दुनिया है वो समझ लीजिए कि जो हम लोग देख रहे हैं वो टोटल जितनी अदृश्य दुनिया है वो समझ लीजिए उसका 99% हम दुनिया को देख ही नहीं रहे हैं, एक ही परसेंट को हम जानते हैं। तो वो जो अदृश्य दुनिया होती है वो सबके जीवन को, पूरे संसार को, हर पक्ष को असर डाल रही होती है। और जब तक उसके, उसमें क्या हो रहा होता है कि उसके बारे में जानकारी अगर हमको नहीं होगी तो हम बहुत सारी घटनाओं की चीज़ों को हम उनको समझ भी नहीं पाएंगे कि उनके कारण ये घटनाएं क्यों घट रही हैं संसार में या हमारे जीवन में। जो भी एक्सप्लेनेशंस होंगे वो करेक्ट नहीं होंगे, आधे अधूरे होंगे। तो इसलिए अदृश्य दुनिया को जानना ज़रूरी है। और ये बात मैं इसलिए भी आपसे कह सकता हूँ कि ये बात वेदों में पूरी तौर पे स्पष्ट है, यानी वेदों ने ही इस बारे में पूरा बताया है कि अदृश्य दुनिया में कौन-कौन चीज़ें होती हैं और किस प्रकार से वो असर डालती है। तो मैं जो वेदों में वर्णित अदृश्य दुनिया के बारे में जो जानकारियाँ हैं वो यहाँ पे प्रस्तुत करूँगा इस सीरीज़ में। ये बड़ी महत्वपूर्ण सीरीज़ है जो Sadhana के लिए अत्यंत आवश्यक है, जानने के लिए कि आज Sadhana की तैयारी करने के लिए ज़रूरी क्या है, Sadhana के बीच में क्या होगा, बाद में क्या होगा, इसलिए भी आवश्यक है। और दूसरी बात यह कि जो सत्य की जब हम खोज में निकले हैं, सत्य हमको चाहिए कि सत्य क्या है, तो एक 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 स्टेप को समझते हुए जब आगे जा रहे हैं तो अंतिम स्टेप जो आएगा वो तो समाधि हो जाएगा। तो इसलिए कोई भी फैक्ट हो उसको जो है रिजेक्ट नहीं करना चाहिए। अब आदमी रिजेक्ट क्यों करता है उसके भी कारण यही इतर योनियाँ ही है। ये अदृश्य संसारी है, वही मन में डालता है कि इसको रिजेक्ट कर दो, क्योंकि वो नहीं चाहता है कि उसके बारे में जानकारियाँ लोगों को मिले। तो वो तो आगे साधनात्मक पक्ष की बात हो जाएगी, लेकिन मैं केवल ये बताना चाह रहा हूँ कि ये वेदों में वर्णित जो भी अदृश्य संसार के अदृश्य संसार के रहस्य हैं उनको जो है मैं यहाँ पे आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। अब इस वाले में ये समझना चाहिए कि जो पहले मैं यहाँ पे इस जो वीडियो है, ये जो अदृश्य संसार है भाग एक, इसमें जो मैं कुछ ऐसी इतर योनियों की बात करूँगा जो कि बहुत अधिक प्रभावित करती हैं मनुष्यों के जीवन को और संसार की घटनाओं को। तो उनको मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। उनका एक का नाम होता है पिशाच और दूसरे का नाम है राक्षस। ये दो योनियाँ हैं। ये ध्यान रखें कि ये जितनी भी ये योनियाँ होती हैं इस तरीके की, ये सब के सब पूर्व जन्मों में कहीं कभी ना कभी मनुष्य रहे होते हैं। और क्या करते हैं कि जब कुछ गलत काम कर लेते हैं, अपराध कर लेते हैं और पश्चाताप भी नहीं करना चाहते हैं, बिल्कुल सुधरना भी नहीं चाहते हैं, तो उनको मनुष्य योनि से हटा के जब जब उनकी मृत्यु हो जाती है तो उनको पिशाच योनि में, राक्षस योनि में डाल दिया जाता है। इनका भी पूरा पूरा संसार होता है अपना, सब अपना रह रहे होते हैं। और चूँकि ये गलत प्रवृत्ति इनके अंदर थी, उसी वजह से दंड के रूप में इनको पिशाच, ये पिशाच योनि या राक्षस योनि दी गई। तो वहाँ पे भी ये उनके अंदर वो टेंडेंसीज भी रहती हैं उस तरीके की कि वो गलत काम करेंगे। ये बात ठीक है कि वहाँ पे कुछ लोगों को पश्चाताप मन में पैदा होता है और वहाँ पे फिर वो अपना सुधरने का प्रयास करते हैं और उन उन लोगों को मुक्ति भी मिल जाती है। इसके लिए जो मैंने वीडियो अपने बनाए हैं कुछ अघोर अघोर वाले टॉपिक के, उसको प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, उसमें भी कुछ चीज़ समझ में आ जाएंगी कि शमशान जैसे इनका एक स्थान है जहाँ पे ये लोग सब रहते हैं। लेकिन जो ये केवल शमशान में ही केंद्रित नहीं है, ये दुनिया के हर स्थान पे, हर जगह में है ये। कोई व्यक्ति शायद ही अछूता इनसे हो, कोई घर अछूता हो, कोई व्यक्ति अछूता हो, ऐसा हो नहीं सकता। सब कहीं ना कहीं इनसे इन्फेक्टेड ही हैं, जुड़े हुए हैं। ये बात अलग है कि जब तक कर्म कर्म बलवान रहते हैं, अच्छे कर्मों का फल साथ में रह रहा होता है, पुण्य अभी क्षीण नहीं हुए होते हैं, तो ये कुछ परेशान कर नहीं पाते हैं। लेकिन जैसे ही पुण्य क्षीण होते हैं तो ये फिर उस व्यक्ति को और परेशान करने में लग जाते हैं। उसी तरह से समाज का, देश का, विश्व का, इसी तरीके से अगर टोटल मतलब एक्यूमुलेटेड पुण्य मान ले, इकट्ठा पुण्य कर दिए जाए सब व्यक्तियों के, वो बलवान रहेंगे तो वो उस स्थान का, उस, उस कहना चाहिए विश्व का, उस देश का कुछ नुकसान नहीं कर पाएंगे। लेकिन जहाँ पे वो पुण्य क्षीण हो जाएंगे व्यक्तियों के, नागरिकों के मिला के, तो वहाँ पे ये उपद्रव शुरू हो जाते हैं, तरह तरीके की परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं।
तो क्या करते हैं कि ये पुण्यों को क्षीण करने के लिए भी तरह तरीके के काम करते रहते हैं। जैसे उकसाने की कार्रवाई कि दो लोग लड़ लें आपस में तो वहाँ अपराध पैदा हो जाए, या और कोई गलत काम करवा दें किसी तरीके से मन में डाल के, जिससे कि उस व्यक्ति के पुण्य क्षीण हो जाए। जैसे पुण्य क्षीण होंगे तो ये उसको पकड़ लेते हैं उसको, और फिर उसको अपना धीमे धीमे उसको अपना ग्रिप में लाते हैं और जो कुछ उनको करना होता है अपनी क्रियाएं करते हैं, मनमानी चीज़ें जिनका कोई भी लॉजिक नहीं होगा, और वो व्यक्ति को पतन की तरफ ले जाते हैं। और फिर वो कोशिश रहती है कि जब वो मर जाए तो उसको अपने साथ में रख लेंगे। ये तो इसकी बैकग्राउंड बता रहा हूँ मैं आपको, लेकिन ये सब बातें जब मैं बता रहा हूँ और वो आपको बता रहा हूँ कि जो वेदों में लिखी हैं, तो मैं आपके सामने वो एक एक करके पॉइंट रखना चाह रहा हूँ, जैसे कि पूरी पिक्चर क्लियर हो। एक साथ समझने की कोशिश करी जाएगी तो नहीं समझ में आएगा। तो इसीलिए मैंने इसकी एक जो सीरीज़ बनाई, तो उसको आप देखते रहिएगा अदृश्य संसार के बारे में। तो मैं इस अदृश्य संसार भाग एक, इसकी मैं जो है मैं पिशाच और राक्षस योनि के बारे में वर्णन कर रहा हूँ, जो कि Atharvaveda में वर्णित है। अब देखिएगा, मैं यहाँ पे केवल उनके उन पक्षों का वर्णन करूँगा कि वो क्या होता है, उनके बारे में जानकारी है, लेकिन जो उनके साधनात्मक पक्ष है उनको कैसे रिमूव किया जाए वो इस वीडियो का लक्ष्य नहीं है। वो उसके लिए जो साधनात्मक पक्ष वाले जो मेरे वीडियोस हैं उनको ध्यान से देखिएगा, तो उसमें से समझ में आएगा कि क्या क्या चीज़ें मैं साधना में बता रहा हूँ। जो भी वेद के बारे में, वैदिक देवताओं के बारे में, साधना के बारे में बता रहा हूँ, उन सब वीडियो को देखिएगा। इस वाले समझ लीजिए कि इस पूरे चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखना अनिवार्य है अगर साधना करने है तो। और साधना के जो कर रहा है उसको तो विशेष रूप से देखना चाहिए, क्योंकि सारी जानकारियाँ इसमें वही मैं डाल रहा हूँ जो कि साधनात्मक रूप से उपयोगी हों, शुष्क जानकारियाँ नहीं है। कोई यहाँ पे मैं ऐसी जानकारी नहीं दे रहा जिसमें कि मतलब कि डिबेट हो, शास्त्रार्थ हो, सारी चीज़ों के कुछ नहीं ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पे जो साधना में सारी चीज़ों को जो दिक्कतें आती हैं वो डालने की जानकारी है। तो मैं प्रारंभ करता हूँ। ऋग्वेद का जो एक सूक्त है उसमें यह है कि जो पिशाच होते हैं वो अमावस्या की अंधेरी रात में अपने शिकारों को ढूंढने के लिए निकलते हैं और ये क्या करते हैं, मांस को खाते हैं। तो उसी में है कि हम इनको जो है अपने मंत्र बल से इनको जो है पराजित करते हैं। इसके बाद एक जानकारी और है कि जो ऐसे पिशाच हैं जो कि रक्त पीते हैं, तो इनको भी हम मंत्र बल से हरा देते हैं। और हरा नहीं देते हैं, इनका जो वैभव होता है उसको भी हम छीन लेते हैं इनसे।
अब ये सोचने की बात है कि इनका वैभव क्या मतलब हुआ, पिशाचों का वैभव। तो पिशाच लोग जो हैं, जो दुष्ट होते हैं, वो मांस भी खाते हैं मनुष्यों का ही, और उनका रक्त भी पीते हैं। और साथ साथ जब उनके जितने भी होता है उनकी मतलब जो है, जो भी राक्षसों का भी जो भी संसार होता है ना, तो वो भी इधर से छीन झपट्टा करके जो है अपना अपना भी जैसे होता है ना, अपना घर बनाने में लगे रहेंगे, अपनी चीज़ों को इकट्ठा करने में लगे रहेंगे, अपना वैभव बनाने में लगे रहेंगे अपनी दुनिया में। तो उनके वैभव का भी जो है वो इस इसमें जो <clears throat> मंत्र में और इस सूक्त में है कि उनके वैभव को भी हम छीन लेते हैं और जो भी हमसे इस प्रकार की दुष्टता करता है उसको हम नष्ट कर देते हैं। इस प्रकार से करते हैं कि जो भी हमारा संकल्प होगा वो सफल रहे। फिर इसके बाद एक जगह है कि इन जो वो दिव्य पुरुष होते हैं, क्योंकि मतलब जिनको कि बहुत एडवांस लेवल पे साधना के पहुंच जाते हैं और या देवता की श्रेणी में पहुंच जाते हैं ऐसे लोग, वो ऐसा है कि वो पिशाचों के साथ हंसी मजाक भी कर सकते हैं और करते हैं। उनको अगर हमको जानना उस प्रकार के देवी देवताओं के लिए उनको उनको साधना के माध्यम से जानना पड़ता है वो कौन है, इस प्रकार के जो पिशाचों से भी हंसी मजाक कर लें। इसका मतलब ये हुआ कि जो पिशाच हैं, मैंने पहले भी बताया इसके बैकग्राउंड में कि जैसे कि सारे मनुष्य खराब नहीं होते और सारे मनुष्य अच्छे नहीं होते, उसी तरह से इन, इन योनियों में भी सारे योनियों में सब अच्छे नहीं होंगे, सब खराब भी नहीं होंगे। दुष्टों को तो ये देवी देवता छोड़ते नहीं है, और जो जो अगर उसमें से ठीक ठाक लोग होंगे पिशाचों में तो उनसे हंसी मजाक भी कर लेते हैं। इसका मतलब ये है। और इसके बाद जो है एक जगह है कि वो मंत्र बल के द्वारा, ये सब वैदिक मंत्रों की बात हो रही है, ये इनका मैं साधना पक्ष बताऊंगा। तो उस मंत्र बल के द्वारा ही राक्षसों को बहुत पीड़ा पहुंचाते हैं। कौन पहुंचाते हैं? जो साधना करने वाले लोग होंगे वो मंत्र बल के द्वारा पहुंचाते हैं। मतलब आप समझ लीजिए कि राक्षसों को मंत्रों से बहुत ज़्यादा एलर्जी है, चिढ़ते हैं वो, और वैदिक मंत्रों से बहुत ज़्यादा चिढ़ते हैं। इस जगह से जहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ, ये ये Atharvaveda से आपको जानकारी दे रहा हूँ। तो इसीलिए उनका प्रयास भी रहता है कि भाई दुनिया का कोई साधना कर लो, एक्स वाई जेड जो समझ में आए कर लो, लेकिन मंत्र नहीं करना। और ख़ासतौर पर वेदों के मंत्र तो बिल्कुल नहीं करना। तो पूरी ताकत लगाए रहते हैं कि वेदों के मंत्रों को न किया जाए। यही तो एक वजह है, मेन वजह है कि जहाँ राक्षसों का इतना ज़्यादा आतंक हो। एक मैंने वीडियो बनाया भी है साधना पक्ष में, आप उसको भी देख लीजिएगा।
तो राक्षसों के आतंक के बारे में उसमें एक साधना विधि मैंने दी है, सुरक्षा सूक्त दिया है। तो क्या है कि अगर इतना अधिक इन्होंने सिस्टम को, चूँकि मायावी होते हैं ये भी, और आगे आपको ये चीज़ भी आएगी कि मायावी राक्षस होते हैं, तो माया का ऐसा संसार बनाएंगे, आपको इल्यूजन क्रिएट कर देंगे कि आपको जो गलत चीज़ें सही लगने लगेगी, और वो भटकाने में मास्टर होते हैं। सही दिशा में तो जाने नहीं देंगे आपको। ज़िंदगी को बर्बाद करना इनका मकसद होता है, और ये तबाही मचाने के लिए होते हैं, और मनुष्यों के लिए तो मतलब काल के समान है। ऐसे राक्षसों को मंत्र बल के द्वारा हम पीड़ित करने वाले बने, ये इस मंत्र में प्रार्थना करी गई है, और मंत्र बल के द्वारा उनको पराजित किया भी जाता है। ये PISHACH भी जो है वो भी मंत्र जहाँ होते हैं वेदों के मंत्र, वहाँ से भी वो पतित हो जाते हैं, हट जाते हैं, वहाँ से कमज़ोर हो जाते हैं, भाग ही जाते हैं, समझ लीजिए। नहीं भागेंगे तो मार दिए जाएंगे। जो देवी देवता जिनके मंत्र चलेंगे फिर वो आके उनको मार भी देंगे। PISHACH जो है, एक, एक मंत्र में यह है कि PISHACH हमारे शरीर में प्रवेश नहीं हो सकते। किनके नहीं हो सकते? जो वेदों तो मंत्र कर रहे होंगे, सही मंत्र सही से कर रहे होंगे, तो वेदों के मंत्रों के द्वारा PISHACH हमारे शरीर में प्रवेश नहीं कर सकते। और हम चोर और डाकुओं से नहीं मिलते। अब चोर डाकू कौन होगा? देखिए, होते तो सब मनुष्य हैं, ऊपर से लगेगा कि अपराध कर दिया उन्होंने, लेकिन आप एक जान लीजिए कि जो मनुष्य वर्ड, मनुष्य वहाँ जहाँ पे मानव वर्ड का यूज़ होगा वो कभी गलत काम नहीं कर सकता, उसको करवाया जाता है। 99% उसको करवाया जाता है। एक ही परसेंट ऐसी सोल होगी जो कि बहुत इतनी कुकर्मी होगी कि वो, वो राक्षस ना भी हो, खुद ही में लगी रहेगी गलत काम करने में। लेकिन जो गलत काम करने में टेंडेंसी जिसकी होगी वो मतलब राक्षस से पीड़ित हो ही जाएगा वो। तो मोटे तौर पे समझ लें कि ये जितने भी चोर डाकू इत्यादि अपराधी लोग होते हैं, ये भी, इनको भी राक्षस लोग प्रेरित करते हैं अपराध करने के लिए। तो उसका मतलब ये है कि चोरों डाकुओं से हम नहीं मिलते, मतलब हमारे पास कोई PISHACH भी नहीं आएगा उस रूप में। और उसी में आगे में यह है कि जिस गांव में हम प्रवेश करते हैं, यानी मंत्र शक्ति इतनी हमारे पास है कि अगर उस गांव में प्रवेश करेंगे किसी में, तो वहाँ के सारे PISHACH नष्ट हो जाते हैं। कितनी बड़ी बात है ये सब वेदों, वेदों के मंत्रों का कमाल है। अब ये बात है जो मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे, जो करेगा वेदों के मंत्रों को वो समझ जाएगा। मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया हुआ है कि वेदों को समझने के लिए आप जब तक वेद वो करेंगे नहीं, ऊपर से पढ़ते रहेंगे, कुछ मिलने वाला नहीं और कुछ समझ में भी नहीं आएगा। कितना भारी महत्व है हमारे जीवन में, और हमको इससे वंचित करा देते हैं ये यही लोग।
और एक और आपको मैं जानकारी दे रहा हूँ, एक मंत्र में ये भी है कि जिस गांव में, मतलब जो साधक वहाँ रह रहा होगा ना, जिस गांव में प्रविष्ट होगा वो धीमे धीमे उस गांव के जितने भी राक्षस हैं वो विनष्ट हो जाते हैं। इसलिए वहाँ पे क्या होगा, जब राक्षस समाप्त हो जाएंगे तो उस गांव के लोग जो हैं वो अहिंसक हो जाते हैं, हिंसा की प्रवृत्ति नहीं रहती उनमें। लेकिन ये भी समझ लीजिए कि अगर वो व्यक्ति कोई वहाँ पे शुरू करेगा तो राक्षस लोगों को दिक्कत होने की जब शुरुआत होगी तो वो भी कुछ ना कुछ तो अपना काम करेंगे कि नहीं, उसको परेशान करेंगे कि वो मंत्र बंद कर दे अपना, कि वेदों का मंत्र ना करो, तुम कुछ और काम कर लो, जो तुमको समझ में आया, जो विधि समझ में आया कर लो दुनिया की, वेदों के मंत्रों को मत पढ़ो। तो उसके लिए वो लगे रहेंगे। तो इसलिए एक तैयारी चाहिए होती है मेंटली कि नहीं मुझे छोड़ना नहीं है, अपने वेदों के सूक्तों को पढ़ना ही है। तो ये ध्यान रखने के लिए है। और जब ये जो चीज़ें जो लगा रहेगा उसका ऐसा, उसके साथ ऐसा होता है, वो एक्सपीरियंस में आ जाएगा अपने आप, कोई ऐसी विशेष बात नहीं, सबको समझ में आ जाता है। जो साधक लोग होते हैं और इस तरीके के वेद मंत्रों का उपयोग कर रहे होते हैं उनको समझ में आ जाती है बात। तो इस प्रकार से उसी आगे मतलब किसी मंत्र में बताया गया है कि हम समस्त राक्षसों को अपने मंत्र से उनको ऐसा मान लेते हैं कि वो विनष्ट हो ही गए और हो जाते हैं। तो इसके लिए मैंने जो मेरे कुछ प्रमुख वीडियोज़ हैं साधना पक्ष के, उनको विशेष रूप से देखिएगा, वेद गुरु देख लीजिएगा और वैदिक जीवन कैसे जिएं इसका वीडियो देख लीजिएगा, साधना पक्ष की सीरीज़ देख लीजिएगा। मतलब बेसिकली प्लेलिस्ट में आप जाइएगा सारी चीज़ें मिल जाएंगी, उनको देखिएगा। ये समझ लीजिए कि अभी जैसे जैसे मैं आपको इस सीरीज़ में आपको वो चीज़ें बताता जाऊंगा कि ये इनके अदृश्य दुनिया के बारे में, तो आपको ये समझ में आता जाएगा कि कितनी बड़ी दुनिया है और हम किस तरह से इन्हीं से परेशान हैं और हमको पता ही नहीं है। मेरा ये वीडियो बनाने के लिए ही मेरा मकसद ही है, ये छोटी छोटी साधनाओं में फंसा देते हैं ये कि पाँच दिन की एक साधना है, ये मंत्र है, इसको कर लीजिए तो आप घर में लक्ष्मी आ जाएगी, ऋण खत्म हो जाएगा, ये परेशानी खत्म हो जाएगी, वो परेशानी, ये इस तरीके के मंत्रों में आपको ले जाके फंसा देंगे और इनसे कुछ होता नहीं है। अगर होता होता तो आज हमारे देश में मंत्रों की तो पता नहीं कितने असंख्य मंत्रों के लिए लोगों को पता नहीं कहाँ कहाँ लोगों को मालूम ही है और करते भी रहते हैं छोटे छोटे टोने टुटके और ये वो, उनसे जाना नहीं हो इनको, क्योंकि ये बहुत बड़ी चीज़ है ये। अगर इन सबों से जाना होता तो देश हमारा इतना जो है, इतने सारे फैली हुई चीज़ें हैं, तो क्यों परेशानी नष्ट नहीं होती? क्योंकि क्या है कि हमने वेदों को छोड़ दिया है, वेद मंत्रों को छोड़ दिया है।
तो मेरा वीडियो बनाने का यही मकसद है कि जो सच्चाई को हम सामना करें, सत्य को जानें। सत्य को जानने से ही बहुत फ़ायदा होता है, सत्य को छिपाने से हमेशा नुकसान होता है। तो ये वाला जो सत्य है अदृश्य दुनिया का, अदृश्य संसार का, वो सबके सामने आए। वे अब वो वेदों से सीधे आए, ये मेरा लक्ष्य है। उसमें मैं कहीं और आउटसाइड सोर्स से नहीं लाना चाहता हूँ। ला सकता हूँ मैं, लेकिन वो सही नहीं रहेगा, जिससे कि समझ में आए कि ये चीज़ें वेदों में दी हुई हैं, ऑथेंटिक हैं, और फिर इनकी जो रेमेडीज़ आएंगी, सोल्यूशन आएंगे, समाधान आएंगे, वो भी वेदों से ही आएंगे। वो मैं साधना साधनात्मक पक्ष में बता रहा हूँ। तो उससे जो है एक बल मिलेगा और हमारे सामने पूरी स्पष्ट होगी कि हम हाँ किस तरह किधर जा रहे हैं, हम कैसे कैसे प्रॉब्लम अपनी सॉल्व कर लेंगे। और प्रॉब्लम सॉल्व होती है, बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व होती है। हमको पहले तो पता चले बीमारी क्या है, बीमारी नहीं पता है और हम इलाज दूसरी चीज़ का कर रहे हैं, ये हो रहा है। तो इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखिएगा, बड़ा इम्पोर्टेंट एक मतलब समझ लीजिए चैनल है, और आप खुद ही इसको देखेंगे कि जो चैनल में जानकारी मिल रही है आपको शायद ही कहीं आपको इधर उधर से मिलेगी। आपको एक जगह ऑथेंटिक जानकारियाँ इतने चीज़ों की शायद इसी चैनल में मिल पाएंगी, ऐसा मेरा विश्वास है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा कैसा आप लोगों को ये लग रहा है। आशा करता हूँ कि आपको सब जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।